दोस्तों, फुलवानू नाम का एक देश था, क्योंकि इस देश में बढ़िया बढ़िया खुशबू देने वाले रंग बिरंगे एवं लुभावने फूल होते थे, इसीलिए इस देश का नाम फुलवानू पड़ा। इस देश के लोग शिकार करने में एकदम माहिर होते थे, इसलिए जानवरों का शिकार करने के लिए वो अक्सर जंगल में जाया करते थे। शिकार करते समय वो बड़े-बड़े जानवरों का शिकार तो आसानी से कर लेते थे, लेकिन यूनिकॉर्न नामक छोटा सा जानवर बहुत ही ज़्यादा फुर्तीला होता था। इसीलिए ये यूनिकॉर्न बहुत होशियार शिकारियों को चकमा देकर फुर्ती से भाग जाता था और लाख कोशिशों के बाद भी फुलवानू के लोगों के हाथ नहीं आता। शिकारी झुंझला कर रह जाते थे और तभी से फुलमानू के इन शिकारी लोगों ने यूनिकॉर्न को पकड़ने की तलाश जारी रखी। फुलवानू देश का राजा किसी भी तरह से यूनिकॉर्न को पकड़वाना चाहता था और इसलिए उसने शिकारियों के सरदार को अपने पास बुलाकर कहा कि जल्दी से जल्दी वह यूनिकॉर्न को पकड़कर उसके पास लाएं। फिर क्या था दोस्तों, सरदार एवं उसके शिकारियों ने यूनिकॉर्न को पकड़ने की हर संभव कोशिश की, लेकिन कामयाबी उनके हाथ नहीं लगी। वह लोग उसको नहीं पकड़ पाए। बस इसी तरह से महीने बीत गए। अचानक एक दिन फुलवानू देश के आसमान में एक गुलाबी एवं पीले रंग का पंखों वाला यूनिकॉर्न सरदार एवं शिकारियों को उड़ता हुआ नजर आया। ये यूनिकॉर्न जैसे ही जमीन पर आया, उसकी सुंदरता को देखकर शिकारी एवं उनका सरदार उसको पकड़ने की कोशिश करने लगे। जमीन पर इस प्यारे से यूनिकॉर्न के आने की खबर फुलवानू देश के राजा तक भी पहुंच गई। यह सुनकर राजा जल्दी से अपने महल से निकले।
और घोड़े पर सवार होकर बहुत जल्दी से इस यूनिकॉर्न का शिकार करने के लिए स्वयं ही निकल पड़े। सरदार एवं फुलवानू के सारे शिकारी यूनिकॉर्न को तलाश ही रहे थे। तभी उन्होंने देखा कि ये प्यारा सा यूनिकॉर्न नदी में पानी पी रहा है। सभी शिकारियों ने नदी के पास जाकर यूनिकॉर्न को घेर लिया और तभी राजा भी वहाँ पर पहुँच गए। राजा ने शिकारियों एवं उनके सरदार को समझाया कि इस प्यारे से यूनिकॉर्न को पकड़ने का यही उचित समय है। लेकिन यूनिकॉर्न इन सभी बातों से बिल्कुल बेखबर था। उसने अच्छे से नदी का ठंडा ठंडा पानी पिया और पास के खेतों में से हरी हरी मुलायम घास भी खाई। इसके बाद वह वहाँ पर ही लेट गया और सो गया। राजा ने सरदार एवं शिकारियों को समझाया कि इस यूनिकॉर्न को पकड़ने का यही सबसे उचित समय है, इसलिए इसे पकड़ने में किसी भी तरह की गलती मत करना, किसी भी हालत में इसे भागने मत देना। राजा ने शिकारियों एवं सरदार को यूनिकॉर्न को पकड़ने का आदेश दे दिया। ये सभी लोग अब एक बहुत लंबी चौड़ी रस्सी लेकर आए और सोते हुए इस प्यारे से यूनिकॉर्न के गले में डाल दी। उसके हाथ पैरों को भी रस्सी से कस के बाँध दिया। यूनिकॉर्न जाग गया और उसने अपने आप को इस तरह बंधा देखकर जोर-जोर से चिल्लाना शुरू किया, लेकिन वहाँ पर उसे बचाने वाला कोई नहीं आया। सभी लोग उसे पकड़ना ही चाहते थे। राजा के आदेश पर सरदार एवं शिकारियों ने यूनिकॉर्न को पकड़कर एक पिंजड़े में बंद कर दिया। यूनिकॉर्न के पकड़े जाने पर फुलवानू देश के राजा ने शाम को बहुत बड़ा जश्न रखा। सभी लोगों ने खाना खाया और मौज मस्ती की। तभी वहाँ पर पिंजरे में बंद प्यारा सा सुंदर सा यूनिकॉर्न लाया गया।
तभी अचानक से पता चला कि पास में ही कहीं पर आग लग गई है। धीरे धीरे आग बहुत तेज़ी से फैलने लगी। जश्न में शामिल लोगों में अफरा तफरी मच गई। सभी लोग इधर उधर भागने लगे और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगे। जल्दी जल्दी पानी ला ला करके आग को बुझाने का प्रयास करने लगे। लेकिन आग इतनी तेज़ी से फैल रही थी कि आग ने बहुत ही ज़्यादा भयंकर रूप धारण कर लिया, जिससे सभी लोग बहुत ही ज़्यादा डर गए। यह सब देखकर पिंजरे में बंद यूनिकॉर्न बहुत ही ज़्यादा डर गया और वह भी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा एवं रोने लगा। वह तो बेचारा पिंजरे में कैद था, ना तो पिंजरे से निकलकर कहीं भाग सकता था और ना ही खुले आसमान में उड़ सकता था। यूनिकॉर्न सभी की तरफ़ दयनीय दृष्टि से देख रहा था। तभी एक छोटे से बच्चे झुमरू ने उसे देख लिया और यूनिकॉर्न से बोला कि तुम बिल्कुल भी मत डरो, अभी मैं तुमको इस पिंजरे से बाहर निकाल देता हूँ। झुमरू ने यूनिकॉर्न के पिंजरे को खोलने की कई बार कोशिश की और उसकी इस कोशिश की वजह से पिंजरे का गेट खुल गया। अब क्या यूनिकॉर्न बिल्कुल आज़ाद हो गया था। वह उड़कर वापस से आसमान में जाना चाहता था, लेकिन यूनिकॉर्न झुमरू के लिए सोचने लगा और झुमरू से बोला कि आग से बचने के लिए क्या तुम मेरे साथ आसमान में चलोगे? झुमरू भी अपने आप को आग से किसी तरह बचाना चाहता था। झुमरू ने यूनिकॉर्न के साथ आसमान में जाने के लिए हाँ कर दी। यूनिकॉर्न झुमरू को अपने ऊपर बैठाकर पंखों से उड़कर आसमान में चला गया। अब यूनिकॉर्न ने झुमरू से बहुत सारी बात की। दोनों में अच्छी दोस्ती हो गई। झुमरू ने यूनिकॉर्न से कहा कि क्या तुम धरती पर आओगे? क्या तुम्हारे पास कोई ऐसा उपाय है कि तुम फुलगांव की इस आग को बुझा सको? देखो सभी हमारे लोग कितने परेशान हैं।
झुमरू की ये बात सुनकर यूनिकॉर्न को झुमरू एवं उसके सभी लोगों पर बहुत दया आई और वह झुमरू के कहने पर वापस पृथ्वी पर आ गया। अब यूनिकॉर्न ने अपनी ठंडी ठंडी सांसों से हवा छोड़ी। उसकी सांसों की हवा इतनी ठंडी थी कि आग बुझने लगी। धीरे धीरे विकराल रूप धारण की हुई वह आग सारी की सारी बुझ गई। फुलगांव के सभी लोगों ने यूनिकॉर्न का धन्यवाद किया एवं उसको प्यार भी किया। फिर कभी भी उसे पिंजड़े में बंद न करने की कसम खाई। यूनिकॉर्न भी फुलगांव के सभी शिकारियों एवं उनके सरदार के साथ खुशी खुशी धरती पर रहने के लिए तैयार हो गया। फुलगांव के राजा ने भी उसका बहुत स्वागत किया और उसे अपने महल में ही रखा। यूनिकॉर्न एवं शिकारियों की इस कहानी से सीखने को मिलता है कि हमें बुरे लोगों के साथ भी हमेशा अच्छा व्यवहार करना चाहिए। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।